गुद्ध मॉर्निंग चिल्रन केम छो बधा होम लॉनिंग कारेक्रम मा आप सो नू फरिती स्वागत छे स्टैन्डर्ड एट मा आजे रिविजन नी पहली अक्टिविटी आपड़े जो इशू चिल्रन, you all love to listen to music, right? I also love listening to music तमने बधाने खूब गमतू हशे, गीतो सामभडवा, घरे कदाच, कीबोड हशे, तो एने पन वगारता हशो तमे कोगने तबला वगारता जोया हशे, तमे कोईने धोलक वगारता पून जोया हशे तो शू आप ए बद्धा इंस्टूमेंट्स ना वइस ने मानो छो? Yes, we all love the sound of musical instruments आने लगतीज प्रवृत्ती आजे आपने करवाना छिये, तो चालो, let's start our class we can see many musical instruments on the screen all of you see, children there is a picture of piano, guitar, violin and many other instruments some instruments are new for you but don't worry, you can learn it later on हवे, आपने, textbook मा, page number 40 उपर जे प्रवृत्ती आपे ली छे ते आपने करेशू आप सो ध्यान थी सामभड जो match the musicians with the musical skill they are known for one is done for you children, this picture is given in your textbook and there are certain options given below this picture let us see the options हुँ आप सव माटे वाचिश खुब ध्यानती सामभड जो number 1, Hindustani Classical Vocal number 2, Playing on the Flute number 3, Playing on the Sarod number 4, Playing on the Shehnai number 5, Singing Guzzles number 6, Playing on the Sitar तो बार्मित्रो, जो यूने we have certain picture in image 1 and options are given in picture 2 what we have to do? आपने कोईपन पर्टिकुलर मुजिशियन ने एमना वाद्य साथे match करेशू तो आप सो तयार छो let us do the activity look carefully this musician's name is Amjad Ali Khan He plays Sarod बार्मित्रो, एमना हाथ माँ जे musical instrument आप सो जोई रहा छो तेनू नाम छे Sarod आप सो ये एमने TV उपर क्यारेक जोया जशे all of you remember children आपने पची options साथे match करवा ना छे तो आप सो याद राख छो this musician's name is Ravi Shankar and which musical instrument is he playing? वाँची शको छो आप सो? Yes, very nice, it's correct तेओ सितार वगाडे छे आप जोई शको छो तेमना हाथ माँ जे musical instrument छे तेनू नाम छे सितार तो आपने कही शक्ये छिये? श्री रवी शंकर प्लेस सितार बार दोस्तो आपना देशना प्रमुख संगित कारो मा पंडित रवी शंकर महाराजनू नाम वखणाय छे आप सो जोई शको छो तेमने पंडित नामनी उपाधी मडेली गती ज्यारे पण एमनू नाम संगित जगत मा लेवाय छे तेमने आपने पंडित रवी शंकर एवी रितेज ओड़किये छिये नीचे एमना विशे थोडिक महीती आप जोई शको छो विच इंस्ट्रूमेंट ही प्लेज शितार तेना पछी तेमनू जन्मनू वर्ष अनि मृत्यू नू वर्ष दर्शावेलू छे तारीख पन आप जोई शको छो 11 दिसेंबर तेओ बाणू वर्षे मृत्यू पाम्या हाता अने जेम में पहला कीदू तेमने पंडित नामनी उपाधी मडेली छे अने आपणे तेमनू नाम खूब सम्मान थी पंडित रविशंकर एवी रितेच लईये छिए आपणा भारत देशनू गोरव छे जे आप सवने खबर होवीज जोईए चालो आगड जोईए आप जोईशको छो दोस्तो माईक सामे तेओ हिंदूस्तानी क्लासिकल राग गाई रहा छे तेओ विविध राग गावा माटे प्रख्यात छे ए राग विशेनी वधारे माही ती आप गूगल उपर थी तमारी रिते लईशको छो शी इस किषोरी अमूंकर तिस पिक्चर इस अफ हरी प्रसाद चारसिया विच इंस्रूमें इस प्लेंग? यस प्लेंग फ्लूट यूज रिटन ओर देर बार दोस्तो बासूरी वगार्वी खुबज अगरी छे अपना स्वास ना कमपन थी बासूरी माथी संगीत उत्पन थाये छे अने तेना माटे तमारा स्वास मां खुबज भधरे ताकात होवी जो ये जेथी करीने सूरीलू संगीत आप बाहर लावे शको आपना देश ना प्रमुख बासूरी वादक मां हरी प्रसाद चारसिया जीनू नाम समावेश थाये छे नेक्स्ट वे विल सी बिस्मिल्ला खान सी दे पिक्चर केरफुली ही प्लेज शेहनाई यू कें सी दे इमेज अफ शेहनाई चिल्रन जेवी रिते फ्लूट वगाडवा मां स्वास ना कंपन नी जरूर पड़े छे अने खुबज वधारे ताकात नी पण जरूर पड़े छे तेवीज रिते शेहनाई पण एक एवुज मुजिकल इंस्ट्रूमेंट छे जेमा तमारे खुबज वधारे ताकात लगावी पड़े छे तोज सुरिलू संगीत बाहर आविशाके बार्मित्रो आप सव ए टीवी मा पिक्चर्ज मा जोयू हशे कोई पन दिक्री ना लगननु प्रसंग होय अने ज्यारे तेनी विदायत हती होय त्यारे शेहनाई जे इंस्ट्रूमेंट छे ते वगारवामा आवे छे जे वेदना रजू करे छे के कोई पन माता पितानी दिक्री पोताना सास्रे जई रहे छे तो हवे आप सव आ वातने ध्याने राख जो ज्यारे पन तमें शेहनाई क्यांक वाकता जूओ तो तमने ख्याल आवशे चलो आपने आगर जोईए सम इन्फरमेशन अबाउट उस्ताद बिस्मिल्ला खान तेमनू नाम पन मात्र बिस्मिल्ला खान नहीं पन उस्ताद बिस्मिल्ला खान एवी रिते खुबज सम्मान पूर्वक संगीत जगतमा लेवाय छे विच इन्स्टूमेंट ही प्लेश आप सव जानो छो शेहनाई वेरी गोड तेमनू जन्म एक्विस मार्च ओग्णी सो सोड न वर्ष मा थयो हतो अने तेमनू मृत्यू एक्विस मी ओगस्ट बे हजार छो मा थयो तेओ नेव वर्षे मृत्यू पाम्या अने तेमना नामनी आगर तेमने सन्मान आपवा माटे उस्ताद टाइटल नो उप्योग करिये छिये So, this was the information about उस्ताद बिस्मिल्ला खान This is the picture of a गजल सिंगर अने तेमनू नाम छे बेगम अक्तर तेओ गजलनी दुनिया मा एक प्रसिद्ध नाम छे आप सववे गजल गायक मा जगजीत सिंग नू नाम पन साम्डिव हशे एविज रिते स्त्रीव मा बेगम अक्तर नू नाम खुबज प्रसिद्ध छे आ तमाम ओप्शन्स आपड़े पहला माची लिधा छे हवे आपड़े जोईए कि कैा ऑप्शन्मा कैा म्युजीशिनन्नुं चित्र आपड़े मुखी शक्यए लेटेस टाट हिन्दुस्तानी क्लासिकल वोकल याद करो बार दोस्तो मिए कोना विशे क Вाद करीती आपेल चित्रों माथी हिंदुस्तानी क्लासिकल वोकल कोन गाये छे? Do you remember? Let us see Kishori Amonkar Let us see the second option Playing on the flute कोनु नाम आऊशे? Yes Hari Prasad Chaurasya See carefully Next Playing on the Sarod Amjad Ali Khan Number 4 Playing on the Shehnai कोनु चित्रा आऊशे? बार दोस्तों Yes Ustad Bismillah Khan Let us see The fifth one Singing Ghazals कोनु चित्र बताव्यों तुमें? आप नाम याद करो Yes, it's correct आपने जोयोतू बेगम अक्तर नुचित्रा Very nice Last option चे अपने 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 बद्धा नाम बोली जेशूं Hindustani Classical Vocal The musician is Kishori Amonkar Number two Playing on the flute Hari Prasad Chaurasya Playing on the Sarod Amjad Ali Khan Playing on the Shehnaai Yes Ustad Bismillah Khan Very good Singing Ghazals Begum Akhtar And the last Playing on the Sitar Pandit Ravi Shankar So children We have done The first activity On page number 40 Children We have studied about Musicians And the musical instruments Played by them Now Next episode We will have Agani Pravriti Joyishu That's all Surakshit And the house Bhandta Ta-ta नमस्कार विद्यारति मित्व, कैसे हैं आप सब, मज़े में हैं ना, और हाँ, अब तो आप उनलाइन ही अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, और यहाँ पर इसी जरिये, आपने बिन बिन एकायोगी पढ़ाई भी की है, तो आज हम उन्रावर्तर के जरिये, उन्हीं इकायोगा एक बार फिर से पुन्रावर्तर यहाँ पर करने वाले हैं, और साथी साथ, हमने जो भी इकायोगी यहाँ से पढ़ी हैं, या आपने खुद भी जीन इकायोगी पढ़ाई की हैं, उनके माद्यम से हमने बाशार सज्जिता से जुड़ी हुई, जो भी बात समझी है, पढ़ी है, सिखी है, उसके बारे में भी यहाँ पर जानने वाले हैं, तो शुरूआत करते हैं उन इकायों से, के जिनके बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं, तो आईए, एक बार फिर से याद कर लेते हैं, तो देखे जरा, हमने पहली जो इकाय पढ़ी यह थी कवीता, और यह प्रातन गित्था, उसका नाम था तेरी है जमी, और आप सभी बच्य है, आप सभी हर रोज इसी प्रकार से बगवान को प्रातना जरूर करते हों के, है ना, और कवी, यहाँ पर बगवान से कई सारी बिन्ती भी करते हैं, तो इस कवीता में हमने जो का है और इसलिए हम उनको हमेशा प्रार्थना करते हैं आई दूसरी का हमने कौन सी पड़ी थी इदगा और यह तो बहुत ही रोचकाहनी है और इसके लेखक तो प्रेमचंद है और इस कहानी से तो आप बहुत सारी बाते भी सिखें कि इसका जो मुख्य पात्र था हामिद और उस बच्चे ने अपनी दादी के लिए किस प्रकार से बलिदान दिया कि सारे बच्चे उसके जो भी साथे से महमुत था महसीन था नूर था यह सारे खिलोने या कुछ खाने की चीजे ले रहे थे लेकिन इस ने अपनी दादी के लिए क्या खरीदा था हाँ चिम्टा खरी पड़ी थी अभी देख लेते हैं यह अंत्रिक्ष परी सुनिता विल्यम्स और अंत्रिक्ष से जुड़ी हुई कई सारी बाते हमें इस हिकाई से सिखने को मिलती हैं कि बहीं अंत्रिक्ष में किस प्रकार से जाया जाता है या सुनिता विल्यम्स किते हैं दिनों तक अंत्रिक पड़ी है तो आपको भी बड़े होकर क्या बनना है इस इकाई से हमें सीखने को मिला है चौथी जो इकाई हमने पड़ी है ये भी एक कव्य है और उठो दरा के अमर सपूर द्वारी का प्रसाद महाश्वरी ने ये कविता लिखी है और हमें ये सतत जागरित करते हैं कि तु में तो बहुत सारी शक्तिया है लेकिन उसके लिए हमें हमारे देश के लिए कौन सी बातों को ध्यान में रख कर कारिये करना चाहिए और हमें अंदर से जागरित करने का काम इस कविता के जरिये कभी ने यहाँ पर किया है कि उठो दरा के अमर सपूर नव युग का निर्म कर सकते याने की देश का भविश्य हो तो यह भी हमारे लिए बहुत ही महतोपूरा कवितार रही है इसके आगे हमने पांच वी जो इकाई पड़ी थी यह तो आपको बहुत ही पसंद आई होगी सवाल बाल मन के जवाब डाक्टर कलाम के और इस इकाई के जरिए हमने डाक् रचपन में उन्होंने किस प्रकार से शिक्षा परात की किस प्रकार से वेवेज्ञानिक बने और इसके अलावा भी राजनिती में स्त्रियों के लिए शिक्षा के लिए उनके क्या विचार है यानि ये एक प्रकार का क्या था शक्षातकार था इंटर्व्यू था और इसके इकाय जो हमने पड़ी थी और ये है बरत और ये एकांकी परकार की इकाय थी आप अच्छी तरह से जानते हैं और इसके जो लेखकते राजा लक्षवनसी और उनके बारे में भी हमने बहुत सारी बाते जानी है और इस इकाय में दुश्यन्त और उनका जो पुत्र है बरत और उसका इस एकांकी में एक और भी नाम दिया गया था सरवदवन और वह सी के बच्चे के यानि की शेर के बच्चे के दात गिनने का प्रहतना कर रहा था और उसके साथ जुड़ी हुई पूरी कहानी इस एकांकी के जरी हमने पड़ी है समझे है तो से एक बार अब्यास जरूर करना चाहिए और इन इकायू के जरिये मुलत हमें तो बाशा सिखने है यानि कि हिंदी बाशा में किस प्रकार से अभी व्यक्ति का हूँ या किस प्रकार से हम बोल सके किस प्रकार से हम लिख सके और अच्छी तरह से बाशा सीख सके यह हमारे रूप से उप्योजन करना चाहिें, यानि कि बोलना चाहिए, लिखना चीकला चाहिए और बोलने और लिखने के साथ जुड़ी हुई बाषा की काई विशेश बातें ने भी हमें ध्यान में रखनी चाहिए और तब हम सही रुप से बाशा का व्यावारिक प्रयोक कर सकते हैं। और व्यावारिक प्रयोक से जुड़ी हुए कंई सारी बाते हमारे लिए महतवपून हैं। जैसे कि संग्या है, सर्वनाम है, विश्वशन है, क्रिया है, काल है, है ना, ऐसे कई सारी बाते जैसे कि अव्वे है, उपसर्ग है, प्रत्य है, लिंग और वचन के परिवर्तन के नियम है, इन सारी बातों के बारे में हमने जाना है। और अब हम पुन्रावंतन के जरिये हमने जो सिखा है उनको ही एक बार फिर से यहां पर देखने वाले हैं यानि कि दोबारा उसी बातों को दोहराने वाले हैं ताकि हम अच्छी तरह से उन बातों को समझ भी ले और अच्छी तरह से हमारे बाशा में उसका उपयोग भी कर सक तो आई एक ऐसा ही अभ्यास हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं तो देखे और हाँ आपको अपनी कापी और प्यान साथ में लेकर बैठना है क्योंकि मैं आपको एक प्रवत्ति यहाँ पर करवाने वाला हूं और जिसके जरिये आपको शब्दों को मैं यहाँ पर जो बताने वाला हूं उसी प्रकार से वर्गी कृत करना है तो जरा देखिए सुचना पहले ही मैं आपको दे देता हूं कि मैं जो शब्दा आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूं देने वाला हूं उनको संग्या सर्वनाम और विशेशन में वर्गी कृत करना है यानि कि यहाँ पर त के बारे में अच्छी तरह से पढ़ चुके हैं के प्रकारों के बारे में भी अच्छी तरह से जानते हैं लेकिन अभ्यास इसलिए आवश्चक है कि जब भी हमें विशेशन का प्रयोग करना है या संग्या के स्थान पर उचिस सर्वनाम का प्रयोग करना है तब हमें उनकी सह जानकारी भी मालूम होनी चाहिए तो आए पहले हम इन शब्दों को एक बार देख लेते हैं तो मेरे साथ देखते भी जाए अपनी कापी में लिखते भी जाए और पढ़ते भी जाए पहला शब्द है कुट्ता और दूसरा शब्द है देश इन शब्दों को पढ़ने के गोड़ा, गंगा, सुन्दर, मैं, हिमालय, चतूर, कुछ, आप, महनती, बड़ा, उत्तम, कोई, व, कौन, स्वयम, तो विद्यार्थी मित्रों, यहाँ पर हमने इन शब्दों को देख लिया है, अब मैं आपको एक तालिका देने वाला हूँ, और आप अपनी कापी में भी संग्या, सर्वनाम और विशेशन इस प्रकार से लिखकर इन शब्दों को वहाँ पर भी वर्गी कृत कर सकत यह जो शब्द हमने आगे देखे, यह शब्द यहाँ पर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, अब इन शब्दों को हमें संग्या, सर्वनाम और विशेशन में वर्गी इकृत करना है, तो जरा देख लेते हैं, कि पहला शब्द है कुट्ता, क्या कहेंगे उसको, संग्या कह कहेंगे, सर्वनाम कहेंगे, या विशेशन कहेंगे, हाँ, संग्या कहेंगे, और संग्या का प्रकार भी आपको पता होना चाहिए, चलिए, कुछ शब्द आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, तो देखते जाए, देखे, यहाँ पर जो शब्द है, उसने, यह क्या है, यानि कि दो व्यक्ति खड़े और तीसरे की बात कर रहें तब अन्यपुरुश्वाचक सर्वनाम का हम इस प्रकार से प्रयोक करते हैं कुत्ता तो यह क्या है हां यह संग्या शुब्द है और यह क्या है यह संग्या शुब्द है इसे हम परीचित है आप तो ये क्या है सरवनाम है काला तो ये किसी का रंग है गोण है हम विशेशन की परिवाशार से अवगत है तो काला शब्द क्या है विशेशन है इसी प्रकार से सुन्दर शब्द क्या है तो ये भी क्या है विशेशन है इकमल का फूल सुन्दर है या सुन्दर फूल बग जो भी आप कहना चाहें, इसी प्रकार से वाक्य प्रयोग भी हम कर सकते हैं. अगला जो शब्द है भारत, तो यह क्या है? संग्या है. कोई, कह सकते हैं, तो यह क्या है? सर्वनाम है. अनिश्चित वाचक, सर्वनाम का यह प्रकार है, कोई खड़ा है, लेकिन पता नहीं कौन है हमें नाम पता नहीं है तब हम इस प्रकार से सर्वनाम का प्रयोग करते हैं गंगा तो यह संग्या है एक नदी का नाम है किसी व्यक्तिका भी नाम हो सकता है तो यह संग्या का प्रकार है वह, मैं अगर किसी की बात कर रहा हूँ, मेरे साथी के नाम लेकर बात कर रहा हूँ लेकिन बार-बार नाम नहीं लेना पड़े, इसलिए मैं अब वह श्रब्द का प्रयोक करता हूँ है ना, या दूर या नर्टी की चीज, किसके लिए हम वह का प्रयोक करते हैं इसके बारे में भी हमें पता है, है ना, तो वह क्या है, सर्वनाम है, मैं, मैं खुद की बात कर रहा हूँ, तो मैं जब कहता हूँ कि मैं ये कर रहा हूँ, या मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ, तो मैं क्या है, सर्वनाम है, गोडा, तो गोडा भी एक संग्या शुब्द है ना स्वयम देखिए सर्वनाम के बारे में आपने बहुत सारी बाते जानी है और सर्वनाम के भी कई प्रकार है और उन प्रकारों से भी आप अवगत हो चुके हैं और स्वयम मैं स्वयम ये काम करने वाला हूँ तो ये स्वयम भी क्या है एक प्रकार से सर्वनाम शब्द है मेहनती, किशोर मेहनती लड़का था, तो मेहनती क्या है? उसकी विशेष्टा बताता है, ये मेहनती क्या है? विशेष्ण है, इसी प्रकार से हिमाले, एक परवत का नाम है, और नाम की बात हम करते हैं, याने की नाम, याने की संग्या, तो हिमाले क्या हुआ? संग्या हुआ, और बड़ा है ना तो बड़ा बड़ा क्या है किसी श्वर्ष्टू की क्या बताता है विशेष्टा बताता है है ना कि मेरे पास बड़ी कापी है मेरा थेला बहुत बड़ा है बहुत बड़ा तो क्या हुआ ये विशेष्टा हुई याने की बड़ा क्या है विशेशन है इसी प्रकार से देश तो देश शब्द है ये संग्या शब्द है है ना उत्तम हम किसी के लिए इस प्रकार का प्रयोग करते है किसी की विशेशता बताने के लिए है ना उत्तम शब्द भी क्या है तो ये विशेशन है तो यहां पर हमें जो भी शब्द दिये गए थे, उनको हमने संग्या, सर्वनाम और विशेशन में वर्गी कृष्ट करने का प्रायत्न किया, लेकिन हाँ, आपको अपनी किताब में से ऐसे शब्दों को खोजना है, यानि कि हर एक काई में ऐसे कई सारे शब्द है, लेकिन हमें ढूंडने हैं, और उनका, उनको संग्या, सर्वनाम और विशेशन में किस प्रकार से वर्गी कृष्ट करना हैं, यह हमें सीखना है, लेकिन यह आपको खुद को करना है, ताकि हम अच्छी तरह से उन शब्दों को समझ भी सके और उसके बाद, उसके प्रकारों के आदार पर भी आप उन को वर्गी कर सकते हैं, तो आप यह जरूर करेंगे, अगली बार जब भी मिलेंगे तो हम इसी प्रकार की बार्शाशत्ता की प्रवतियां पर जरूर देखेंगे, धन्यवाद.